आप सभी देख रहे हैं समाधान इस्टेडियूर आज काफी बच्चों का एक्जाम बहुत ही अच्छा गया है और काफी बच्चे जो बहुत ही नर्वस हुए है उन सभी बच्चों को बता दू नर्वस होने वाली कोई भी बात नहीं है ठीक है एक बार से जो है पेपर देने से पुरा जो है सेडूल चेंज नहीं हो जाता ठीक है बच्चा तो देखे आज मैं बात करूँगा 18 तरीक का 1st, 2nd, 3rd shift का ठीक है 1st shift जो है काफी बच्चों के मा अगे भी चलता रहेगा अब देखिए और पूछा कैसे जा रहे है यह भी आपकी कुछ queries रहती है कि सर्फ पूछा कहाँ से जा रहा है तो जो पूछे जा रहा है वो सारा का सारा basic चीजे पूछे जारी है क्या पूछे जा रहा है basic काफी numericals आ रहे है काफी physics में भी numericals सारे हैं काफी chemistry के भी numerical सारे जिसमें time commission हो रहा है बच्छा आपका 150 question भी नहीं देख पा रहा है 150 question होता है 120 minute आपको मिल रहा है तो मान के चली एक question को आपको 40 कितना 45 जो है second लग रहे है और इसे क्या है बच्छा देख भी नहीं पा रहा है तो पहले तो मैं आपको बता दू यहाँ पर वीडियो स्टार्ट करने के पहले कि आपको सात्यों पूरा का पूरा पेपर देखना है आपको जो है 100 minute में अपना पूरा पेपर देख लेना है कितने 100 minute में 20 minute हमें बचा के रखना है जो हमने कुछ गलत लगाया हमें doubts था उनको पर आपका minus marking नहीं है तो doubt तो बिल्कुर नहींगा आपको starting से ही पूरा पेपर को fastly करते चलना है मैंने पहले भी बताए आप लोगों को कि paper जब भी आप लोग solve करे अपनी speed बढ़ाए test भी मैंने दिया कि आपको जो है आप लोग speed से solve कर पाए 30 second मैं आपको देता था पर question exam में आपको 45 second मिलेंगे कितना जब आप test में पूरे question solve कर पाते थे तो exam में भी आप लोग पूरे paper solve कर लेंगे पूरा paper भी solve कर लेंगे और पूरा question भी देख पाएंगे तो आज आपको physics और chemistry बहुत ही ज़्यादा पूछा गया था physics और chemistry English 10 question कई सिफ्ट में आपका 15 question कहीं में 20 कहीं में physics ज़्यादा और botany जुलाजी कमा रहा है समझ रहे आप लोग तो देखें कहां से question आ रहे तो जो आपकी basic जो जानकरी है basic चीज़े है जो आपके आपके पास solution होगी आपके पास जो आपका NCRT होगी जो basic चीज़े है वो basic ही आपको पुझा रहा है आपने जितना बड़ा sufficient है अभी आपको load लेंगे तो वो paper नहीं बन पाया तो अपनों को आपको load नहीं लेना है simple जाना है पेपर कटीन था है आसान तो paper model लेवल का था नहीं कटीन था नहीं आसान था model लेवल का था pattern change हो चुका है मैंने आपको बताया है कि pattern कैसे change हुआ है 150 question था पहले आपको 30-30 number का पुझा था equal पहले botany, jology, physics, chemistry अब आपका random ले आ रहा है पूरा question mix आ रहा है कभी physics आएगा, कभी chemistry आएगा कभी English आएगा और सब mix पूचा जा रहा है तो आपको ये समझनी आएगा कि कुन सा जो question है, कितने marks का आ रहा है ये मान के लिए आप सभी को बता दूँ guys कि normal आपको 70 plus marks लाना है normal अभी के paper के according normal आपको हर बच्चे को 70 plus marks लाना है कितना 70 plus marks और फिर chances बनते हैं ये नहीं कहूँगा कि 100% selection हो जाएगा जब तक कि पूरी shift नहीं देखूँगा जब तक मैं नहीं बता पाऊँगा आप लोगों को कि आपका selection हो गया रही तो जिन बच्चों का exam दिया है वो नीची comments box में marks comments कर सकता है ठीक है जैसे कि एक अंदाजा लग जाए कि को top क्या जा सकता है तो ये paper था कल वाले साथियों के लिए जिनका भी 19 जो है October को exam है best of luck अपना best देकर आएगा और हर भढ़ात मत किजेगा paper को जल्दी जल्दी पढ़िएगा जल्दी जल्दी स्वाल करेगा मैं आपको क्यूं बोलता था कि बच्चा खुद से पढ़िए यही कारण है कि खुद से नहीं पढ़ते थे हम लोग और paper फिर हमसे पूरा देखा ही नहीं जाता तो इसलिए आपसे पुनह कोँगा कि question को जैसे ही question आपका जैसे ही paper हमारा start हो हमें जल्दी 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 चीजों को पढ़ना है और टिक लगा कर आगे बढ़ना है माइनस मार्किंग नहीं है यह एक आप सभी लोगों को फायदा है चले तो आज के paper में काफी बच्चे के 72 आये है एक 76 वाला भी बच्चा है और आपका 69 वाला भी है 59 वाला भी है और आपका 63 वाला भी काफी सरे बच्चे के message आये है मेरे पास ठीक है बच्चा और सारा का सारा basic चीज़े ही आप लोगों से पुचा गया तो I hope ये वीडियो आपको समझ में आएगा शेर करना तकि कल वाला भी बच्चा इसे देख सके और जो है समझ सके कि हमें किस तरीके सरे question को कैसे attain करना है चले नमस्ते वंद्यमात्रम